यो फ्रेंड स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल राजस्थान जी के में जिसमें आज हम महतपूरन पर्षन देखेंगे जो कि राजस्थान के एकिकरन से पूरा के कुछ इंपोर्टेंट तत्थ है तो शुरू करते हैं आज का वीडियो वीडियो को शुरू करने से पह कि पहला क्यूशन है कि अंग्रेजों दवारा स्थापित राजस्थान की एक मातर रियासत कौन सी थी तो इसका आंस्वर है जालावाड आप इसको याद कैसे करेंगे कि अंग्रेजों दवारा स्थापित राजस्थान की एक मातर रियासत थी आपको अंग्रेजों से याद आना चाहिए कि वो हर समय फूट डालो राजकेओ की राजनीती अपनाती थी तो अंग्रेजों को आप से याद आना चाहिए हम इसा कि जासा देती थे एक तरह से वो तो जासा से हम क्या निकालेंगे जहलावाड तो राजस्थान का एक मातर र्यासत ये सी थी जहलावाड जि आगे देखते हैं कि अंडो मान राजस्थान को अंडो मान जैसल मेर को कहा जाता था यह सबसे पिछड़ी रियासत भी थी तो क्यूशन अगर आए कि राजस्थान का अंडो मान कौन था या यह क्यूशन आए कि सबसे पिछड़ी रियासत कौन सी थी तो सीधा सांसर है जसल मेर कैसे याद रखेंगे इसको कि जसल मेर मेर थार मरुस्तल बहुत ज़्यादा मातरा में है एक तरह से पसरा हुआ पूरा जसल मेर मेर तो सीधी सी बात है पिछड़ी हुई रियासत कहलाईगी तो इस परकार से हम चैसल मेर को याद कर सकते हैं कि वो पिछडी हुई रियासत क्यों माना जाता था कि थार्म रुस्तल भाई पसरा हुआ है उसमें कुछ भी सुक्स विदाई नहीं है रेत ही रेते हैं तो पिछडी रियासत कहलाता था नेक्स्ट देखते हैं 1942 के भार्थ चोड़ो आंदोलन में भाग किसने नहीं लिया था राजस्थान की दो रियासतें ये सी थी जिन्होंने भार्थ चोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लिया था तो वो कौन सी थी जैपूर और जैसल मेर इनको याद कैसे करेंगे देखिए भार छोड़ो आंदोलन जै जैसी सिथिति में था जैकिन उन्होंने भाग नहीं लिया तो हम ऐस फ़ल रहें बस दो सबत जोडने हैं, बाद छोड़ो अंदोन तो हमारे पास है ही कि बाद छोड़ो अंदोलन जै जेसी सितिती में था, यानी जीतने की सितिती में था, लेकिन उन्होंने भाग नहीं लिया, और हमार गये, यानी ऐसा फ़्ट रहें, तो जैसे हमारा जैपूर जैसी से जसल में Next है शिक्सा परतिबंद लगाने वाली पर्थम र्यासत कौन सी थी आन्सवर है इसका डुंगरपूर 1947 में इसको याद केसे रखेंगे कि डुंगरपूर ही थी वो र्यासत केसे रखेंगे आप जानते हैं कि डूंगरपूर जो है एक आदिवासी जिला है तो आदिवासियों को पहले की बात लेते हैं कि आदिवासियों को क्या होता है पेड़ पोदों से कोई फल्फरूट गिर जाते हैं उन्हें चुग लेते हैं और उनहीं से अपना जीवन यापन करते हैं तो उनका जो दाइरा होता है अपनी पेट पूझाता की सीमित होता है यानि उन्हें सिक्सा से क्या मतलब होता है तो उन्हें परतिबंद लगा दिया तो किसने लगा है डूंगरपुर ने आदिवासी छेतर डूंगरपुर ने लेकिन परजेंट टाइम में येसी सिच्वेशन नहीं है हमारा डूंगरपुर 2011 की जनगर्ना के तहत आदिवासी जिलों में पर्थम येसा जिला है जो पूरन साकसर कहलाया है यानि आदिवासी जिलों में पूरन साकसर जो जिला है वो डूंगरपुर ही है लेकिन पहले हम की बात याद करेंगे तो आदिवासियों से ही याद करेंगे कि आदिवासी रियासत थी डूंगरपूर और उन्हें सिरफ अपने जीवन यापन तक सिमित रहते थे तो उन्हें सिक्सा से क्या मतलब इसलिए उन्हें इस पर रोक लगा दी नेक्स्ट देखते हैं कि भारत का पर्थम सोंतनतरता दिवस किस रियासत ने नहीं मनाया था आंस्वर हिस का अलवर भाई पर्थम सोंतनतरता दिवस नहीं बनाया यानि उसे कुछ अलगाव ही है इसी वज़े से उसने पर्थम सोंतनतरता दिवस नहीं मनाया तो हम अलगाउ से याद रखेंगे अलवर कि बहई पर्थम स्वंध्रNतर्ता द्यवस नहीं मनाया भी उसनी, क्यों नहीं मनाया बहई कोई बात होगी, अलगाउ होगा इसलिए नहीं मनाया, तो अलगाउ से अलवर next question है, वे रियास्ते जो राजस्थान में नहीं मिलना चाहती थी तो ट्रिक के माद हम से याद करेंगे कि वो र्यास्ते कुण सी थी जो राजस्थान में नहीं मिलना चाहती थी तो ट्रिक है डूंगर भर जो और धो टोका टाकी मत कर डूंगर यहाँ पर किसी लड़के का नाम है तो कह रहा है कि डूंगर भर जो और धो टोकाटा की मत कर यानि अपना कार्यकर जों को भर और उन्हें धो टोकाटा की मत कर यानि अनाकाने मत कर तो चिरफ भर जो और धो टोकाटा की मत कर तो ये रियास्ते हो गई हमारी छे जो हमारे राजस्थान में विले नहीं होना चाहती थी डूंगर से हमारा डूंगरपूर, भर्स से भर्तपूर, जो से जोदपूर, ओर से हम अलवर लेंगे पहले ही बता चुके हुआ आपको क्या अलगाओ था इसका इसलिए इसने पर्थम सोंतनतरता दिवस भी नहीं बनाया तो ऐसे हमारा अजमेर नहीं बनेगा तो दूसरा ऐस सिर्फ अलवर यानि अलवर आएगा यहां पर और दो से धूलपूर, टॉक से, टॉक का से टॉक मेरे ख्याल से ये किलियर हो गया होगा आपको ट्रिक है कि जो रियास्तें राजस्थान में नहीं मिलना चाहती थी उसकी ट्रिक है डूंगर भर जो और धो टोकाटा की मत कर नेक्स्ट क्यूशन है कि वे रियास्तें जो एकी करन के समय पाकिस्तान में मिलना चाहती थी येसी रियास्तें भी थी जो हमारे देश के राज्यों में तो मिलना नहीं ही चाहती थी पाकिस्तान में ही जाना चाहती थी वो कौन से थी आंस्वर है जोदपूर और टॉक याद केसे रखेंगे इसको पाकिस्तान को लीजी कि पाकिस्तान जो है हमेशा टॉक आटाकी करता है पाकिस्तान जो हमेशा टॉकता रहता है भारत को यानि अच्छी बात तो कोई बोलता है नहीं भारत के परती तो कैसे करेंगे पाकिस्तान जो टौकता रहता है तो इसी से हम लेंगे कि जो पाकिस्तान में जाना चाते थे वो थे जो तुपुर और टौक यानि पाकिस्तान जो टौकता रहता है पाकिस्तान जो टौकता रहता है ये राजस्तान के जिन थे रियास्तें थी जो पुरो टॉक जो पाकिस्तान में जाना चाहती थी नेक्स्ट है मैं अपने डैथ वारंट पर हैस्ताक्सर कर रहा हूँ किसने कहा इसका अंस्वार है चंदरवीर सिंग ने जो कि बासवाडा के थी इसको याद किसे रखेंगे कि भई राजस्थान का एकिकरन चल रहा है रियास्तों का विलायक किया जा रहा है तो उस पर उसमें अच्छाए कारिया हो रहा है एक तरह से देश का एकिकरन हो रहा है अपने राज्य का एकिकरन हो रहा है लेकिन उसमें एक तरह से रोड़ा अटकारी है रट काया जा रहा है यानि बास का डंडाल दे रहे हैं ये ले नहीं होने दूँगा और जब हस्ताक्षर कर भी रहे हैं तो कह रहे हैं कि मैं डैथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ यानि उसमें भी अपनी वीरता बता रहे हैं तो इससे मतलब क्या निकड़ेगा कि एकिकरन हो रहा है उसमें हम रोडाट का रहे हैं बास का डंडा दे रहे हैं कि बास वाड़ा बास की डंडे से बास वाड़ा और एकिकरन एक अच्छा कारिया हो रहा है उसमें भी हम जब विले पर हस्ताक्सर कर रहे हैं उसमें भी कह रहे हैं कि मैं अपने डैथ वारंट पर हस्ताक्सर कर रहा हूं तो यह अपने आप में वीर कहला रहे हैं तो इससे होगा चंदर वीर सीम यह सिर्फ याद करने का एक तरीका है कोई सीरिसली मत लेना मैं किसी की भावनाओं को ठेस पहुचाना नहीं चाहती हूँ इसलिए सिर्फ याद करने का एक तरीका बता रही हूँ क्योंकि क्यूस्टन जब एक्जाम में आते होना तो option ये से दिये जाते हैं मिलते जूलते और अक्सर गलतो जाते हैं इसलिए सिर्फ याद करने का तरीका है ये को सीरियसली मतले ना नेक्स्ट देखते हैं क्या है नेक्स्ट रियास्ती विल्यापत्तर पर रहस्ताक्सर करना वाली पर्थम रियास्त कौन सी थी आंस्वर है बिकानेर सारदूल सिंग ने 7 अगस्ट 1947 में इस पर रहस्ताक्सर कर दी रियास्ती विल्यापत्तर पर रहस्ताक्सर करने वाली पर्थम रियासत पिकानेर कैसे याद रखेंगे इसको कोई अच्छी चीज है हमारा एक्करन हो रहा है राजिस्थान का तो अच्छी चीज है एक तरह से अच्छा ही कारिया हो रहा है तो उसमें जो कोई अच्छी चीज होती हो तो वो सबसे पहले बिकती है देखा योगा कोई भी अच्छी चीज है हम मार्केट में जाते हैं कोई की चीज खरीदते हैं तो हम अच्छी अच्छी देख कर खरीदते हैं तो रियास्ती विल्यापत्तर पर जो हस्ताक्स रो रहे हैं एक करन हो रहा है तो अच्छा ही कारिया है ये तो अच्छे कारिये में सबसे पहले क्या विके अच्छा चीज भी की है तो विका पहले क्या विका अच्छी चीज भी की विका से हम लेंगे विका ने सारदूल सिंग ने स्ताक्सर की एस पर 7 अगस्त 1927 को और ये रियास्ति रियास्ति विभाक की स्थापना कब हुई थी ये भी याद रख लीजी आप 5 जुलाई 1947 को इसकी स्थापना हुई थी और सारदूल पर थम विका नेर ने हस्ताक्सर किये थी नेक्स्ट क्यूशन है कि विले पतर पर हस्ताक्सर करने वाली अंतिम रियासत को ने थी उत्तर है धोलपुर सासक थे इसके विद्यभान सिंह याद के से करेंगे कि अंतिम रियासत कौन सी थी धोलपुर यानी येसी रियासत जिसने पूरी तरह से जाड़ पच्छोड़ कर देखा क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या नहीं है, क्या नहीं, अच्छा है, यानि सब कुछ अच्छी तरह से रगड रगड कर दो कर देखा, और फिर देखा कि ठीक अभी, दस्ताक्षर कर देता हूँ, तो अंतिम में क्या आया, सब कुछ दो दा कर आए, वो है धोल पूर, इस के साथ सकते उद्भान सिंग उद्भान सिंग ने चोदा अगस्त को 14 अगस्त 147 को अस्ताक्षर कर दिए चोदा अगस्त सो 14 Holland ग्रीकपुर स्थाक्षर कर दिय को यानि विकानियर के से साथ दिन बात foul तो फ्रेंट्स ऑज के वीडियो में इतना है उमेद है आपको मेरी ये ट्रेक आपको समझ आ गई होगी नहीं समझ मैं आई है तो एक बार फिर देख लीजिए इसको फिर देख लीजिए आपको समझ आ जाएगी और अगर एक बार समझ मैं आ गई न तो फिर आपसे क्यूशन जब पूछेगा न तो आप कभी नहीं बूलेंगे वे से रटे लगाएं जाए रटे लगाएं जाए क्यूशन याद हो जाते हैं और आपको पता भी होता है लेकिन एक्जाम में जब जाते हैं और क्यूशन तब आता है आप गल्द करकर आते हैं क्योंकि याद रहता है लेकिन जब उप्शन होते हैं पास के सारे सही लगते हैं और गलत करकर आते हैं तो इनको अगर आप ट्रिक को अच्छे से समझ लेंगे तो आप कभी भी गलत नहीं करकर आएंगे ये लिखवा कर ले लिजे मुझे तो फ्रेंड्स लास्ट में इतना ही कहूंग कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नेक्स्ट वीडियो में एक और मज़ेदार ट्रिक के साथ फिर मिलेंगे तब तक धन्यवाद